दोस्तो फ्रॉम लॉंग लॉंग टाइम एपल वॉच इंडॉस्ट्री लीडिंग है बट नौ सेंप्शन गेलेक्सी वॉच फॉर के साथ सेंप्शन ने कुगल के साथ मिलके एंडुड यूजर के लिए डेवलोप किया है वे रोस 3.0 तो क्या यह स्मार्ट वॉच कमाल कर पा है तो क्यों इन सारे क्वेशन के अंसर आपको आज वीडियो में मिलेंगे सो वीडियो को पूरा देखना अच्छा लगे तो लाइक करके सपोर्ट जरू करना सो बिदर वेस्टिंग एंड फ़र्दर टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह हैं गेलेक्सी क्लासिक स्मार्ट वॉच्छ दैन यहाँ पर आपको मिलता है मेगनेटिक चार्जिंग डॉप एंड एट इट सिट वोक्स कंटेंगों करते हैं साइड में लेट्स रिव्यू समसंग गैलक्सी वॉच्छ फॉर क्लासिक दोस्तों इस स्मार्ट वॉच्छ को पैर करना सिंपल नहीं है विकोज यह स्मार्ट वॉच्छ एंड्रोइड वियर ओएस के साथ आता है दोस्तों सैंप्संग गैलक्सी वॉच्छ फॉर क्लासिक दो टाइप के मॉडल के साथ आता है 42 mm और 46 mm जिसकी प्राइस कुछ इस तरह है नाव हमने जो लिया है वह 46 mm वाला लिया है और आ अल्यूमिनियम का मिलता है वैसे दोस्तों अगर आपको एगिलर गेलक्सी वॉच्छ फॉर की भी अन्बॉक्सिंग एंड रिव्यू देखना है तो मुझे नीचे कमें स्क्षिन में ज़रू बदाना नाव यहापे गेलक्सी वॉच्छ फॉर क्लासिक में आपको फीजिकल ने लेक्सिंगन होताए जिसका मटरीर इतना कंटले रच फुली टस्क्रच गुशै गेलक्सी बहातो दाना उनक्या मतरीय। दिस्प्ले मिलता है जो Gorilla Glass DX protection के साथ आता है and fully touch control है उपर से as we talk यहाँ पर आपको physical rotating bezel मिल जाता है जो आपके smart watch को stylish look देता है नव यहाँ पर exact number तो नहीं पता but इस smart watch का display बोथ indoors and outdoors में कपी ज्यादा bright है and आपको outdoors में भी इस watch के साथ कोई दिक्कत नहीं होगी आप इस smart watch पे सब कुछ easily देख पाएंगे now galaxy watch for classic में आपको always on display भी मिल जाता है जो आपका watch face slightly dim कर देता है and यह रात में ज्यादा भी थूल लगता है so overall galaxy watch for classic एक premium display के साथ आता है दोस्तो अगर अब तक आपको वीडियो पसंद आया देन प्लीज वीडियो को लाइक कीजे दोस्तो as you know हम यह सारे गैजेट्स अपने पैसों से बाय करते हैं तो अब तक आपने चैनल को सब्स्राइब कर लिजे दोस्तो galaxy watch for classic में आपको swiping gestures मिल जाते हैं जैसे की उपर से swipe down करने पे आपका control panel open होता है नीचे से swipe up करने पे आपका apps drawer open होता है लेप से swipe right करने पे आप notification देख पाएंगे and right से swipe left करने पे आप widgets देख पाएंगे जिनको आप अपने हिसाब से customize भी कर सकते हैं now compared to my old gear s3 frontier smartwatch जो की tizen os पे चल रहा था यह galaxy watch for classic smartwatch android wear os 3.0 के साता था है now यहाँ पे आपको body composition measure करने का एक unique feature मिलता है जिसमें आपको जश्ट अपने बीच की दो उंगली को buttons पर रखनी है and यह measuring start कर देगा and इस feature के साथ आपके body fats measure होते हैं दूस्तों smartwatch में आपको tons of watch faces मिल जाते है directly from play store और from third party apps like facer and आपको smartwatch के साथ watch faces की कोई भी कमी नहीं होगी उपर से wear os होने की वज़े से galaxy watch for classic में आपको अब third party apps का भी support मिल जाता है जैसे की Strava and Google Map जो older galaxy watches में missing था दोस्तों one of the best thing I love most about samsung watches is samsung health and samsung health आपको galaxy watch for classic में भी देखने को मिलता है with the help of s health app यहापे आपको 95 plus workout मिल जाते हैं including walking, running, cycling, swimming, hiking and more more और यहापे आपको spo2 and heart rate monitoring का भी support मिल जाता है जो पहले से ज्यादा improved हो चुए है दोस्तों हमारे last galaxy watch active 2 के review को लगे बहुत सारे लोगों को confusion था कि क्या हम bluetooth version से भी calls receive कर सकते हैं या फिर notification का reply कर सकते हैं तो जी हाँ दोस्तों आप अपने galaxy watch for classic के bluetooth version से भी अपने phone calls directly smart watch पे ले सकते हो स्मार्ट वोच से ही directly उस notification का reply भी कर सकते हैं आपको किस app की notification चाहिए और किस की नहीं वह आप वेरेबल अप्स में control कर सकते हैं दोस्तों स्मार्ट वोच पे multimedya की बात करें तो आप अपने smartphone के pics डायरेक्ली अपने smart watch की gallery अप में देख सकते हैं स्मार्ट वोच से स्मार्ट वोच से सकते हैं इवन आप इस smart watch पे डायरेक्ली मुजिक को लोड करके सुन सकते हैं या फिर आप Spotify अद अधर मुजिक स्टेमिंग अपको डायरेक्ली अपने smart watch पे डाउनलोड करके मुजिक को एंजग कर सकते हो दोस्तो galaxy watch for classic में आपको 361 mAh की बैटरी मिलती हैं जो compare to other budget smart watch काफी कम बैटरी बैगप देती हैं यह smart watch यहापे आपको light usage के साथ up to two days and average usage के साथ just one day का बैटरी बैगप देता है which is quite okay I think next version में galaxy watch को बैटरी बैकप को जरूर से इंप्रूब करना चाहिए दोस्तो biggest con of galaxy watch for classic smart watch is no payment app support like google पे and samsung पे for Indian smart watch users now I am not sure why but smartphone में बोथ Google पे and samsung पे का support होने के बाद भी Indian users के लिए smart watch पे दोनों में से किसी भी payment option का support नहीं है now इसके related मैंने अपने twitter account पे आज एक tweet भी डाला है तो हो सके तो please उसको retweet जरू करना so samsung and google यह जान सके कि how much we Indians want this payment option in our smart watch and also without this payment option यह smart watch एक ordinary budget smart watch फील होती है so at the end I suggest you to go and get other budget smart watch rather than spending this much huge money in galaxy watch 4 so that's it friends I hope यह वीडियो आपको help करेगा decide करने में क्या आपको galaxy watch 4 classic buy करने चाहिए या फी नहीं वीडियो अगर आपको helpful लगा देन प्लीज वीडियो को like कीजे and share गीज़े अब मैं friends के साथ also latest smart watch के reviews के लिए हमारी चाहिए को subscribe कर लिजे मैं मिलता हूँ आपको next video में तब तक के लिए keep watching and stay safe my friends के लिए